दोस्तों, अगर आप भी RAHUL DRAVID को एक महान खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, साउथ अफ्रीका दौरे पर सीरीज जीतने के इरादे से टीम इंडिया वहां पहुंच चुकी है, जहां पहुंचकर सभी खिलाड़ियों ने जमकर पसीना बहाना शुरू कर दिया और वहीं सीरीज का पहला मुकाबला 26 दिसंबर से बॉक्सिंग डे टेस्ट के साथ शुरू हो जाएगा। साउथ अफ्रीका दौरा भारत के लिए बेहद ही अहम साबित होने वाला है, क्योंकि साउथ अफ्रीका ही एक ऐसी जगह है जहाँ भारतीय टीम ने आज तक एक भी सीरीज नहीं जीती है और इस दौरे पर टीम इंडिया अपने इस अनचाहे रिकॉर्ड को तोड़ना चाहेगी और इसके लिए भारतीय टीम के हेड कोच RAHUL DRAVID ने अपनी PLAYING 11 जारी करते हुए कहा है कि ये खिलाड़ी अपने टेस्ट में खेल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम आपको बताते हैं वो कौन से खिलाड़ी होंगे जो पहले टेस्ट मैच में खेलेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, RohitSharma और kl rahul में कौन बेहतरीन ओपनर है? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, इस समय भारतीय क्रिकेट बेहद मुश्किल दौरे से गुजर रहा है। एक तरफ जहां virat kohli और RohitSharma की कंट्रोवर्सी चल रही है, तो वहीं दूसरी तरफ बीसीसीआई अध्यक्ष sourav ganguly और विराट के बयानों का विवाद काफी सुर्खियों में है। और ये सब तब से शुरू हुआ जब बीसीसीआई ने virat kohli को ओडीआई की कप्तानी से हटाकर RohitSharma को कप्तानी सौंप दी, जिसके बाद भारतीय क्रिकेट में भूचाल सा आ गया। लेकिन वहीं उससे उलट टीम इंडिया साउथ अफ्रीका दौरे के लिए 10 दिन पहले ही वहां पहुंच चुकी है, जहां पहुंचकर भारतीय खिलाड़ियों ने जमकर अभ्यास करना भी शुरू कर दिया है और आपस में कई सारे इंट्रा स्क्वाड मैच भी खेले। दोस्तों, भारतीय टीम के लिए साउथ अफ्रीका दौरा बेहद ही अहम है, क्योंकि विश्व में लगभग हर जगह टीम इंडिया ने जीत हासिल कर ली है, लेकिन साउथ अफ्रीका ही एक ऐसी जगह है जहां उसने आज तक एक भी सीरीज नहीं जीती है। और इसको ध्यान में रखते हुए भारतीय खिलाड़ी काफी समय पहले ही मुंबई में अभ्यास करना शुरू कर दिए थे, जिसके बाद वो साउथ अफ्रीका पहुंचकर अपनी तैयारियों को और पुख्ता करने में जुट गए। दोस्तों, आपको बता दें कि पहले टेस्ट मैच के लिए भारतीय टीम के हेड कोच RAHUL DRAVID ने अपने संभावित PLAYING 11 जारी की है, जिसमें उन्होंने कुछ चौंकाने वाले फैसले लिए हैं। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं RAHUL DRAVID के संभावित PLAYING 11 के बारे में, जो पहले टेस्ट में खेलते नजर आ सकते हैं। उन्होंने ओपनिंग की जिम्मेदारी इस साल शानदार फॉर्म में चल रहे kl rahul और मयंक अग्रवाल के कंधों पर दी है। ये दोनों बल्लेबाज इस साल अपने जबरदस्त फॉर्म में हैं। जहां एक तरफ kl rahul के लिए साल 2021 बेहद ही शानदार रहा था, तो वहीं दूसरी तरफ मयंक अग्रवाल ने भी इस साल काफी रन बनाए हैं। ओपनिंग के बाद मध्य क्रम की जिम्मेदारी में आउट ऑफ फॉर्म चल रहे चेतेश्वर पुजारा को एक और मौका दिया गया है, जो कि नंबर 3 पर बल्लेबाजी करेंगे। नंबर 4 पर बल्लेबाजी करने के लिए भारतीय टीम के कप्तान virat kohli होंगे। उसके बाद द्रविड़ ने बेहद ही चौंकाने वाला फैसला लेते हुए नंबर 5 पर पूर्व उपकप्तान अजिंक्य रहाणे की जगह श्रेयस अय्यर को अपनी टीम में चुना है। दोस्तों, अजिंक्य रहाणे के ऐसे फॉर्म को देखते हुए ऐसा लग रहा था कि वो शायद ही उनको पहले टेस्ट में खेलने का मौका मिलेगा और RAHUL DRAVID ने इसकी पुष्टि भी कर दी। इसके बाद दोस्तों नंबर 6 पर बल्लेबाजी के लिए टीम इंडिया के ताबड़तोड़ विकेटकीपर बल्लेबाज RishabhPant आएंगे, जिन्होंने अपनी बल्लेबाजी और विकेट कीपिंग से वर्ल्ड क्रिकेट में अपनी एक अलग ही पहचान बना रखी है। इसके बाद नंबर आता है ऑलराउंडर का, जहां टीम इंडिया के स्टार स्पिनर और बल्लेबाजी में भी अच्छा प्रदर्शन करने वाले रविचंद्रन अश्विन होंगे। तो वहीं ऑस्ट्रेलिया में गेंदबाजी के साथ अपनी बल्लेबाजी से सनसनी मचाने वाले शार्दुल ठाकुर होंगे। दोस्तों, शार्दुल ठाकुर की बल्लेबाजी की बदौलत ही भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया दौरे पर वापसी कर सीरीज जीतने में कामयाब हो पाई थी। इसके बाद गेंदबाजी की जिम्मेदारी विश्व के सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज JaspritBumrah, वहीं में अपनी गेंदबाजी सनसनी मचाने वाले मोहम्मद सिराज और भारतीय टीम के लिए सालों से अच्छा प्रदर्शन करते आ रहे मोहम्मद शमी के कंधों पर होगी। दोस्तों, RAHUL DRAVID की इस PLAYING 11 को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि ये साउथ अफ्रीका तो क्या विश्व के किसी भी टीम को कहीं भी हराने का मादा रखते हैं और इस बार ऐसा लग रहा है कि भारतीय टीम साउथ अफ्रीका धरती पर सीरीज जीतने में जरूर कामयाब होगी। तो दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है, इस बार रविचंद्रन अश्विन और JaspritBumrah में से साउथ अफ्रीका दौरे पर सबसे ज्यादा विकेट कौन लेगा? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल को।